Welcome to Mobitop Study. आज हम डिस्कस करने वाले हैं 12 जून के daily current affairs के बारे में। चलो देखते हैं आज क्या न्यूज में है। न्यूज में है centre for cellular and molecular biology, okay, science and tech related news है। सीसीएमबी ने हाल ही में कोविड नाइन्टीन के टेस्टिंग के लिए एक नई टेस्टिंग किट बनाई है जो आरटीएनपीसीआर टेक्निक से टेस्ट करेगा। पहले जो ट्रेडिशनल हम टेस्टिंग किट यूज करते थे वो आरटीपीसी पीसीआर टेक्निक यूज करती थी, जबकि अब नेस्टेड पीसीआर टेक्निक बनाई गई है जो नई है एंड इफेक्टिव है। ओके, तो सीसीएमबी हाल ही में न्यूज में है ये टेक्निक के लिए। आगे बढ़ते हैं न्यूज अगले न्यूज की ओर। आईआईटी बीएचयू न्यूज में है, science and tech related news है। आईआईटी बीएचयू ने हाल ही में एक एंटी माइक्रोबल फाइव लेयर मास्क बनाया है। यहाँ पे देख सकते हैं मास्क रिलेटेड न्यूज है, आईआईटी बीएचयू ने बनाया है। ओके, ये मास्क का उनका टारगेट ये है कि जिससे हम कोविड नाइनटीन के जो बैक्टीरिया आ रहे हैं वायरस, उनको अंदर आने से रोकें। ओके, तो ये ट्रेडिशनल मास्क से क्यों अलग है? नॉर्मल मास्क थ्री लेयर होते हैं और उसको दोबारा यूज नहीं कर सकते, जबकि ये फाइव लेयर मास्क है। ओके, जिसको आईआईटी बीएचयू ने बनाया है। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज की ओर। हाल ही में न्यूज में है भारत माला परियोजना। पहले तो बता देता हूं भारत माला योजना क्या है। भारत माला योजना भारत के बड़े-बड़े शहरों को हाईवे से जोड़ने की एक परियोजना है। ओके, जिसको मिनिस्ट्री ऑफ परिवहन एंड परिवहन ने बाहर मीन्स अनाउंस किया है। हाल ही में हमारे परिवहन मंत्रालय के मंत्री है नितिन गडकरी जी। तो भारत परि-, परिमाला योजना जो 2021 एंड 22 में कंप्लीट होने वाली थी, जो डिले होगी 2025 टू 26, यानी कि कोविड नाइनटीन की वजह से हाल ही में जो योजना 2021-22 में कंप्लीट होने वाली थी वो अभी 2025-26 में कंप्लीट होगी। ये अनाउंसमेंट किसने की है? आईसीआरए यानी कि investment information and rating agency ने ये अनाउंसमेंट किया है। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज की ओर। नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क हाल ही में न्यूज में है।
मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी, जिसके अभी मंत्री है रमेश पोखरियाल, उन्होंने national institute of ranking framework announce किया है। देश में जो एजुकेशन इंस्टीट्यूट है उसका रैंकिंग आईआईटी मद्रास ने टॉप किया है, आईआईएससी बेंगलोर उसके बाद रही है और थर्ड नंबर पे है आईआईटी दिल्ली, यानी टॉप थ्री में है IIT Madras, IISc Bangalore and third number पे है आईआईटी दिल्ली। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज की ओर। हाल ही में बाम्बू न्यूज में है। बाम्बू एक वनस्पति है जो बहुत सारे स्मॉल बिजनेस के लिए हमें काम आती है, फर्नीचर बनाने के लिए भी काम में आती है। तो क्यों न्यूज में देख लेते हैं। इकोनॉमी रिलेटेड न्यूज है। गवर्नमेंट ने हाल ही में बाम्बू की इंपोर्ट यानी बाहर के देश से इंडिया में आने वाले बाम्बू पर उन्होंने टैक्स लगाया है, यानी कस्टम ड्यूटी लगाई है जो बढ़ा दी है। ओके, ये अगरबत्ती मैन्युफैक्चर जो है वो ज्यादातर यूज करते थे ये बाम्बू का। ओके, तो यूनियन गवर्नमेंट ने ये क्यों किया? तो उन्होंने अपने देश यानी इंडिया में चलने वाले बिजनेस को मोटिवेट करने के लिए, कोविड नाइन्टीन की वजह से इंडिया का जो इकोनॉमिक ग्रोथ है और बिजनेसेस डाउन हो गए, तो उसको अप करने के लिए ये बाहर से इंपोर्ट करने वाले बाम्बू को उन्होंने कस्टम ड्यूटी 10% टू 25% कर दिया। ओके, जिससे आत्मनिर्भर भारत के अंतर्गत होने वाले एग्रीकल्चर सेक्टर के रिफॉर्म में ये बाम्बू का एग्रीकल्चर रिफॉर्म भी लिया जा सकता है। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज की ओर। हाल ही में न्यूज में है forex reserve, foreign exchange reserve. Okay, यानी कि RBI में पड़े हुए विदेशी डॉलर, युआन, रियाल, यानी कि विदेश के जो ट्रेडिशनल फॉर्म जो उनके वहां के पैसे है वो RBI में पड़े हो, उसको बोला जाता है फॉरेक्स रिजर्व। फॉरेक्स रिजर्व हाल ही में थोड़े टाइम में बहुत ही बढ़ गए हैं। इंडिया में 500 बिलियन यूएस डॉलर हो गए, हो जाने वाले हैं, जो हाल ही में 493 बिलियन डॉलर है। यानी एक अच्छी बात है कि इंडिया में फॉरेक्स रिजर्व बढ़ रहा है, तो हमें कोई दूसरे देश से डॉलर एक्सचेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ऐसा होने का कारण है हाल ही में क्रूड ऑयल में प्राइस कम होने का, कम होने हो गई है, जो एक कारण है। दूसरा, अभी जो एफडीआई में इन्वेस्टमेंट बढ़ा है वो भी हो सकता है। तीसरा रीजन फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट भी हो सकता है। तो ये तीन कारणों की वजह से इंडिया का फॉरेक्स रिजर्व बढ़ा है, ऐसा इकोनॉमिस्ट का मानना है। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज की ओर। ICC international cricket council, ICC ने अभी अनाउंसमेंट किया है कि अगर किसी प्लेयर को कोविड नाइन्टीन की बीमारी है और अगर वो बॉल टेम्परिंग कर रहा है, यानी कि अपनी थूक से या अपनी लाड़ से बॉल को टेम्परिंग कर रहा है, तो वो खिलाड़ी को बाइकआउट किया जाएगा वो मैच में। ओके, उस पर लीगल कार्यवाही भी हो सकती है कि वो कोविड नाइन्टीन का स्प्रेड कर रहे हैं, तो ऐसे प्लेयर को वो बैन कर देंगे और उसकी जगह पे नया प्लेयर सब्स्टिट्यूट के तौर पे नया प्लेयर ला भी सकते हैं, ऐसा अभी अनाउंसमेंट किया है आईसीसी ने। ओके, यानी रिप्लेसमेंट कर, कर सकते हैं अगर किसी प्लेयर को कोविड नाइन्टीन की बीमारी है, उसको बैन किया गया है, तो उसकी जगह पे रिप्लेसमेंट में नया प्लेयर ला सकते हैं। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज की ओर। न्यूज में है ऑपरेशन डेजर्ट चेज। ओके, हाल ही में न्यूज में है। पहले तो ये ऑपरेशन डेजर्ट चेज आईएसआई जो पाकिस्तान की एक इंटर सर्विस इंटेलिजेंस कंपनी है, ओके, उन्होंने चलाया है। Information passed under operation desert chase. Okay, यानी एक देश की इंफॉर्मेशन दूसरे देश में लाने के लिए आईएसआई ने operation chase mission, desert chase mission चालू किया था। अभी हाल ही में राजस्थान पुलिस ने राजस्थान में से दो लोगों को पकड़ा है जो आईएसआई को भारत के मिलिट्री के डेटा प्रोवाइड करते थे। ओके, उनके लिए ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के अंतर्गत उन पे कार्यवाही होगी। 2019 में मिलिट्री ने उनको पकड़ लिया था, आईएसआई को डेटा प्रोवाइड करते, उन पे अभी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, तो ये पॉलिटी के न्यूज में भी आ सकता है और डिफेंस के न्यूज में भी आ सकता है। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज की ओर। Changing the name of 1018 place, okay, यानी कि 1018 सिटी का नाम बदला गया है भारत के एक स्टेट में। इंडिया रिलेटेड न्यूज है। तमिलनाडु गवर्नमेंट ने हाल ही में 1018 कन-, सिटीज के नाम बदल लिए। ओके, यहाँ मैंने मेमे भी रखा है, ये मेरा वाला काम है, यानी कि योगी आदित्यनाथ जी ने, जो यूपी के सीएम है, उन्होंने भी अभी हाल ही में बहुत सारे नाम बदले थे प्रीवियस मंथ में, तो इसलिए मैंने रखा है। Okay, changing the name of 1018 city. उनका मानना है कि हमारी जो मदर टंग है उसमें वो सही उच्चारण नहीं हो रहा है वो सिटी का। जैसे कि कोयम्बतूर है तो उसको कोयम्बतूर कर दिया है। ओके, वैसे ही बहुत सारे सिटीज के नाम बदल दिए, जैसे कि वेल्लोर हो गया वेल्लूर। ओके, तो हाल ही में तमिलनाडु गवर्नमेंट ने 1018 सिटी के नाम बदले हैं। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज की ओर। न्यूज में है पर ड्रॉप मोर क्रॉप, यानी कि कम बूंदों में ज्यादा अनाज उगाना। ओके, प्रधानमंत्री किसी कृषि सिंचाई योजना के अंतर्गत पर ड्रॉप मोर क्रॉप के लिए राज्यों को 4000 करोड़ अनाउंस किए हैं सेंट्रल गवर्नमेंट ने। ये 4000 करोड़ देने से हमारे देश में खेत उत्पादन बढ़ेगा, यानी किसानों को राहत भी होगी, दोनों चीज काम में आएगी। हर एक राज्य को कितना देना है वो गवर्नमेंट डिसाइड करेगी, बट ये किसके लिए है एक खास ध्यान रखना, पर ड्रॉप मोर क्रॉप प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के लिए है। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज की ओर। Deep knowledge group, okay, India related news है। डीप नॉलेज ग्रुप ने हाल ही में एक डेटा अनाउंस किया है कि सेफेस्ट कंट्री कौन सी है कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन में, वर्ल्ड में ऐसी कौन सी कंट्री सेफ है जो कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन में रहने लायक है। तो उसमें फर्स्ट नंबर पे है स्विट्जरलैंड, भारत है 56 नंबर पे। ओके, 200 कंट्री की लिस्ट में भारत 56 नंबर पे है। Report on safety and risk assessment of national tackling COVID nineteen, वो लिस्ट में स्विट्जरलैंड फर्स्ट नंबर पे है। ओके, उसके बाद जर्मनी एंड इसराइल है जो कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन में वहां पे हम सेफली रह सकते हैं। ये अनाउंस किया है डीप नॉलेज ग्रुप ने। उन्होंने 200 देश का, 200 देश का डेटा कलेक्ट करके ये रिपोर्ट बनाया है। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज की ओर। न्यूज में है I R D A I. First अगस्त से जो पहले क्या होता था वो बता देता हूँ। Insurance regulatory and development authority ने अगर कोई फोर व्हीलर परचेस करते हैं तो उस पे थ्री ईयर का फुल डेप्थ इंश्योरेंस लेना पड़ता था, और टू व्हीलर अगर परचेस करते थे तो फाइव ईयर का इंश्योरेंस पॉलिसी लेनी पड़ती थी, और थर्ड पार्टी तो हर एक को कंपलसरी लेनी पड़ती थी। उसकी जगह पे हाल ही में फर्स्ट अगस्त से ये स्कीम विड्रॉल कर रही है गवर्नमेंट, यानी ये चीज कंपलसरी नहीं रहेगी। उसका कारण ये है कि अगर मैं नैनो गाड़ी परचेस करता हूँ तो उस पर अगर तीन साल का जीरो डेप्थ इंश्योरेंस लेता हूँ तो मेरा 25 से लेके 50,000 तक का प्राइस बढ़ जाता है। और गवर्नमेंट को ये लगता है कि ये प्राइस बढ़ने से ऑटोमोबाइल सेक्टर की बिक्री कम हो रही है, तो उसकी वजह से आईआरडीए ने ये इंश्योरेंस कंपलसरी यानी कि थ्री ईयर एंड फाइव ईयर का प्लान कैंसिल किया है, बट वन ईयर का शायद कंपलसरी रहेगा। ओके, तो हाल ही में आईआरडीएआई इसीलिए न्यूज में है कि उन्होंने ये सारे स्कीम विड्रॉल कर दिया है जो फर्स्ट अगस्त 2020 से लागू हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज की ओर। Global economy growth, World Bank ने हाल ही में एक डेटा अनाउंस किया है कि वर्ल्ड की सिचुएशन अभी कोविड नाइन्टीन की महामारी में थोड़ी डाउन हुई है, इकोनॉमिक सिचुएशन वर्ल्ड की। हाल ही में वर्ल्ड की इकोनॉमिक ग्रोथ 5.22 परसेंटेज है, जो बहुत ही कम है। ओके, और वर्ल्ड बैंक का ये भी कहना है कि वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे वर्ल्ड की जो सिचुएशन थी, यानी विश्व युद्ध दो हुआ था, वो टाइम पे जो वर्ल्ड की सिचुएशन थी उससे भी खराब सिचुएशन कोविड नाइन्टीन की महामारी के बाद आने वाली है। इसमें भारत का ग्रोथ 3.2% रहेगा, ऐसा एजम्पशन किया है। USA, Japan and Brazil and Russia का 6 टू 8% रहेगा, वो भी एक अनाउंसमेंट किया है। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज की ओर। TCS Tata consultancy services iON digital classroom हाल ही में न्यूज में है। Science and tech related news है। देखते हैं न्यूज में क्या है। टीसीएस आयन ने हाल ही में एनसी एनएसडीसी यानी नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन में स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग देने के लिए अपने टीसीएस आयन डिजिटल क्लासरूम का यूज करेगी। ओके, तो टीसीएस आयन एंड एनएसडीसी के बीच एमओयू डिजिटल क्लासरूम स्टडी के रिलेटेड हुआ है। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज की ओर। हाल ही में न्यूज में है cow slaughter provision amendment ordinance. Okay, UP government ने हाल ही में cow slaughter provision amendment ordinance 2020 बनाया है। ये लॉ पहले था काउ स्लेटर 1955, जिसको अमेंडमेंट किया है और नया लॉ बनाया है 2020। तो ये लॉ में क्या है, अगर कोई हाल ही में गौ रक्षा के अगेंस्ट यानी कि गौ हत्या करेगा, ओके, काव की हत्या करेगा तो उनको 10 साल की जेल एंड 5 लाख का फाइन भरना पड़ेगा। ओके, तो न्यूज में क्यों है? 10 लाख की सॉरी 10 ईयर टेन टेन ईयर की जेल एंड 5 लाख का फाइन भरना पड़ेगा। ये अमेंडमेंट एक्ट आया है 1955 के काउ स्लेटर एक्ट से। तो ये खास में ध्यान में रखना कि काउ रिलेटेड अमेंडमेंट एक्ट हुआ है, वो भी यूपी में। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज की ओर। न्यूज में है Athirappilly hydro electric power plant. Athirappilly hydro electric power plant कौन से स्टेट में है वो देख लेते हैं। केरल गवर्नमेंट ने हाल ही में चलाकुडी नदी पर यानी चलाकुडी रिवर पर जो थ्रिसूर जिले में है उस पे Athirappilly hydro power electric power plant को मंजूरी दे दी है। तो याद रखना Athirappilly hydro electric power plant कौन सी रिवर पे है? चलाकुडी रिवर पे है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? त्रिशूरा डिस्ट्रिक्ट में एंड केरल स्टेट के न्यूज है। वो कि चलाकुडी रिवर के बारे में देख लेते हैं। 145 किलोमीटर लॉन्ग है और उसका उद्भव स्थान है Anaimalai region, Tamil Nadu. Okay, state related news है, ये भी ध्यान में रखना। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज की ओर। हाल ही में न्यूज में है इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम रिपोर्ट 2019 जो यूएस के स्टेट डिपार्टमेंट ने रिलीज किया है। ये रिपोर्ट नॉर्मली रिलीजियस फ्रीडम कौन से स्टेट में कैसा है वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, जिसमें अभी इंडिया का रिपोर्ट ऐसा सेम रिपोर्ट अभी थोड़े टाइम के थोड़े महीने पहले इंडिया के लिए भी अनाउंस किया गया था, जिसमें इंडिया की सिचुएशन रिलीजियस फ्रीडम के बारे में बहुत खराब थी। ओके, ऐसा ही अपने खुद के स्टेट के लिए यूएसए ने अभी international religious freedom report announce किया है 2019। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज की ओर। न्यूज में है वर्ल्ड एक्रेडिटेशन डे। ओके, तो क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया ने 9 जून को वर्ल्ड एक्रेडिटेशन डे का सेलिब्रेशन किया है। उसकी थीम है इस बार की, यानी कि डबल वर्ल्ड एक्रेडिटेशन डे 2020 की एसेलरेशन इंप्रूविंग फूड सेफ्टी, यानी कि फूड में अभी जो दवाई का यूज हो रहा है उसकी सेफ्टी नहीं रही है, क्वालिटी नहीं रही है, उसको इम्प्रूव करने के लिए हाल ही में Food improvement sorry improving food safety theme रखी गई है। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज की ओर। न्यूज में है बॉर्डर एडजस्टमेंट टैक्स। अब बॉर्डर एडजस्टमेंट टैक्स क्या है ये समझा देता हूं। नीति आयोग ने हाल ही में एक फेवर दिखाया है, यानी वो कर सकते हैं ऐसा दिखाया, उस पर डिसीजन फ्यूचर में ले सकते हैं बॉर्डर एडजस्टमेंट टैक्स लाने के लिए। ओके, तो भारत में इंपोर्ट होने वाली यानी यानी बाहर से कोई भी कंट्री से इंडिया में आने वाली चीज पर वो बॉर्डर एडजस्टमेंट टैक्स लगा सकते हैं। ओके, इसका कारण ये है, एक तो इकोनॉमिक ग्रोथ भारत का बढ़ेगा, दूसरा भारत में मैन्युफैक्चरिंग होने वाली चीज को बढ़ावा देने के लिए भी ये चीज हो सकती है बॉर्डर एडजस्टमेंट टैक्स। दूसरी एक चीज कि अभी यूएसए एंड चाइना के बीच जो ट्रेड टेंशन चल रहा है वो उसके कारण बॉर्डर एडजस्टमेंट टैक्स बढ़ सकता है, ऐसा भी एक एजम्पशन नीति आयोग ने लगाया है, क्योंकि ट्रेड वॉर की वजह से दोनों देश में से आने वाले जो भी प्रोडक्ट है वो भी कम हो सकते हैं और उसका टैक्स भी बढ़ सकता है। आगे बढ़ते हैं नए न्यूज की ओर, देखते हैं आज के शॉर्ट एंड स्वीट न्यूज में क्या है। एनएफएल नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड ने आईटीआई नांगल के साथ, आईटीआई नांगल जो पंजाब में है उसके साथ एक 12 ट्रेड फॉर एम्प्लॉयमेंट का एमओयू किया है। नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड ने आईटीआई नांगल जो पंजाब में है उसके साथ एमओयू किया है। हरियाणा ने हाल ही में 1000 वाटर रिचार्ज बोर कंस्ट्रक्ट किए हैं। एम्फासिस पेमेंट सिस्टम पार्टनर ने माइक्रो मास्टर कार्ड ने हाल ही में कॉन्टैक्ट फ्री, कोविड नाइन्टीन की महामारी में जितना कॉन्टैक्ट कम होगा उतना अच्छा रहेगा, तो एटीएम में भी अगर कॉन्टैक्ट कम हो ऐसा ATM withdrawal system master card बनाने वाली है। एमएस अमेजॉन ने हाल ही में एमएसएमई एक्सेलरेशन बिजनेस लॉन्च किया है। रसिया के हाई जंप हाई जंपर सुत्सोवो जो दो 2010 के ओलंपिक के विनर थे हाई जंपर के, उनको हाल ही में चार साल के लिए डोपिंग बैन लगा है। ओके, रसिया के प्लेयर है Sutsovo. E Paisa and First Alliance Bank become partner for African POS solution. African countries में POS point of service solution के लिए e Paisa and First Alliance Bank के बीच में एमओयू हुआ है। गर्ग इंटरनेशनल ने हाल ही में सोनू सूद को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। Bharti international Singapore, Bharti international जो सिंगापुर में है, उन्होंने रोबी एक्सिटा जो एनटीटी डोकोमो की कंपनी है, यानी उसकी एक ब्रांच है जो बांग्लादेश में है, उसके 6.3 परसेंटेज स्टॉक खरीद लिए हैं। पीरे नकुररीजा जो हाल ही में बुरुंडी के प्रेसिडेंट थे, 55 ईयर की एज में उन वो दुनिया में नहीं रहे। ओके, आज के न्यूज़ में इतना ही था। अगर चैनल लाइक आपका आपको वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.